वीना गुजरा से मारस अच्वा फिर से जुड़ गई है जी वीना जी बताएं आपकी क्या परिशानी है मेरी बेटे जी ये परिशानी है कि मेरे पाओं बहुत दुखते हैं मैंने आपरेशन भी कराया है पर मेरे को वरास नहीं आया बहुत से पाओं दुखते हैं और एक पाओं में राइट वाल में तो सूजन आ जाती है बेटे जी जी आपकी उमर बताएं मेरी उमर चोहतर साल है चोहतर साथ अच्छा देखिए बहुत आप पर उपर वाले की महरवानी के आपको चोहतर साल में सेहत मन रखा और दूखिए हम और आप जैसे लोगों को आपरेशन नहीं कराना चाहिए इस उमर में आपरेशन 99.9% फाइदा नहीं करते जैसे आपने आपरेशन करा लेकिन फाइदा कुछी नहीं हुआ आप मुझे दो चार महीने दीजे दो महीने ज़ह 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 चार महीने और यह यह कोई है कि एक महीना दीजे एक नस्खा बता रहा हूं वह आप शुरू करे देखिए छोटी हड छोटी हड लीजे 100 ग्राम धनिया 100 ग्राम मैथी 100 ग्राम और अलसी 100 ग्राम यह दो सब आपके किचन में मिल जाएंगे या बहुत आसानी से मिल जाएंगे एक कौन मैं अक्सर आजकल उसका परीचे कराता हूं वो काफी महेंगा आता है और बहुत मुश्किल से मिलता है मिलता है तो नकली मिलता है तो उसकी पहचान यह है कि गौन छोटा छोटा होता है जो भी गौन महिलाएं जानती है वो छोटा छोटा होता है यह बड़ा बड़ा होता है इसे गौन सियाह कहते हैं यानि काला गौन काला गौन आप लीजे औ और यह वैसे भूरा से रंका होता है जैसे किसा बताओं आपको कहने के लिए काला होता है लेकिन देखने में ब्राउन होता है और सबसे खास बात यह कि यह इस कदर कड़वा होता है कि अगर आपने एक चुटकी जबान पर रख ले तो इतना कड़वा मुह हो जाएगा कि आपको कुछ ना कुछ फौरी तोर पर खाना पड़ेगा तो ये इसकी पहचान बता रहा हूँ ताके आप को कोई नकली न दे दे तो ये नस्खा लीजे जैसे मैंने फिर दोहरा देता हूँ धनिया और सो ग्राम धनिया छोटी हड़ अलसी सो ग्राम धनिया छोटी हड़ अलसी और गौन सिया इन चारों चीज़ों को हम वजन यानि बराबर बराबर वजन में लेकर पौडर बनाएं एक ग्राम सुबा एक ग्राम शाम खाने के बाद पानी से लें दूस से लें जूस से लें जैसा आपको आसानी हो अचा पांच छे दिन के बाद आपको फाइदा शुरू होगा इतना याद रखना आपको दर्द होता है दर्द की दवा ले सकते हैं इसके साथ भी ले सकते हैं अलोपेटिक दवा ले सकते हैं एक महीने में अगर आपको 20-30% फाइदा हो तो फिर आप इसको 2-4 महीने भी इलाज कर सकते हैं, एक महीने में इतना फाइदा जरूर हो जाता है लोगों को, बेचता है लोगों को, कि ऐलोपेटिक दवा छूट जाए, बगएर उसके आप उसे बरदाश कर सकते हैं, तो यह र कि गगा